पूर्वी लद्दाक ने चीन से सटे बॉर्डर पर तराव के वीद सेना प्रमुक जर्वल मरूज मुकुंद नर्वडे मंगलवार को ले के लिए रवाना हुए जर्वल नर्वडे ने सुमवार को दिली में टॉप आर्मी कमांडर्स के साथ सिक्यूरिटी सिच्वेशन पर चर्चा की आपको बता दे कमांडर्स कॉंफरेंस में हिस्सा लेने के लिए आर्मी के सभी कमांडर्स इंदनों राजधानी में मौझूद हैं और इसमें नॉर्डर्न और वेस्टर्न फ्रंट पर ऑपरेशन सिच्वेशन को लेकर चर्चा को लेह में जवानों से साजा कर सकते हैं और इसके लावा वो सीमा पर ताजा हालात के बारे में भी अपडेट लेंगे आर्मी चीफ लेके मिलिटरी हॉस्पिटल में इलाज करा रहे हैं घायल जवानों से मिलेंगे 15 से 16 जून को गलवान घाटी में पेट्रोरिंग पॉइंट 14 पर चीनी सैने को संग हिंसक जड़प में ये सैने खायल हुए थे सेना प्रमुक को इन जवानों से मुलाकात कर उनका होसला बढ़ाएंगे और उसके लावा वो पंदरवी कॉपर्ज में कमांडर लेटरेंट जनरल हरिंदर सिंग से भी मिलेंगे सिंग और उनके चीनी समक्षम के बीच सुमवार को तनाव सुलजाने के लिए 12 घंटे बातचीत हुई थी वह सेना प्रमुक को इस बातचीत का पूरा ब्योरा देंगे और जनरल नर्वडें का ये दौरा सेना की तयारियों के लिहास से बेहदैन है चीन की ताजा हरकतों के बाद बड़ी संख्या में फोर्स LAC से सटे इलाकों में तैनाथ की गई है सेना से वेसिज पर रिजर्व फोर्स मौजूद है सेना प्रमुक लेह में इंडियन आर्मी के तयारियों का रिवियू करेंगे